किस तरीके से खुशी आप लगी हैं ड्राइव चला करके और क्या कुछ लोगों को जागरूक कर रही हैं, किस तरीके से जागरूक कर रही हैं?
जी, जो मैं अभी प्रोजेक्ट उजाला रन कर रही हूँ, इसका मेरा विज़न ये है कि जितनी भी दुर्घटनाएँ रोड पे हो रही हैं, जितने भी एक्सीडेंट्स हो रहे हैं, आपने देखा होगा कि अंधेरा होता है तो गाड़ियों पे लाइट्स है, कार्स पे लाइट्स है, ट्रैक्टर्स पे लाइट है, साइकिल पर लाइट नहीं है। तो मुझे लगा कि इतने एक्सीडेंट हो रहे हैं और साइकिल वाले लोगों को आपको आपने देखा होगा कि जो Traffic Light पे ऑफिसर होता है वो भी उसको डंडा मार देता है और हटा देता है रास्ते से। तो मेरा ये था कि मुझे साइकिल पे लाइट लगानी है और क्यों ना, मेरा कुछ ऐसा उद्देश्य नहीं था कि मुझे इतना नेम फेम चाहिए या ऐसा कुछ नहीं, बस एक ऐसा था कि साइकिल पे लाइट होनी चाहिए। तो इसी अभियान को मैंने शुरू किया और प्रोजेक्ट उजाला के में हम लोग दो फेज़ में काम कर रहे हैं। एक तो साइकिल पे लाइट लगा रही हूँ और दूसरा जितने भी आपने छोटा हाथी देखा है, ट्रैक्टर्स देखे हैं, लोडर्स देखे हैं, उन पर मैं रिफ्लेक्टिव स्टिकर्स लगा रही हूँ। कभी-कभी हाईवे पे जो ट्रैक्टर्स चलते हैं, आपने देखा होगा कितने एक्सीडेंट होते जी, कितने एक्सीडेंट होते हैं।
ट्रॉली वगैरह जो
तो उसका मोटिव ये है कि उन पर मैं रिफ्लेक्टिव स्टिकर्स इसलिए लगा रही हूँ कि कभी-कभी होता है ना कि हाईवे पे लाइट नहीं होती है, तो अगर एकदम से लाइट उस स्टिकर पे पड़ेगी तो चमकेगा, तो इसकी वजह से मैं ये इनिशिएटिव रन कर दुर्घटना रोड सेफ्टी के लिए ही मैं काम कर रही हूँ।
दुर्घटना से बचाया जा सकता ये कब कब आपके मन में आया कि इस तरीके की चीज़ें करनी चाहिए?
जी, मैं ये आ, ये जो प्रोजेक्ट उजाला है, मैं पिछले तो पाँच सालों से काम कर रही हूँ अपने डिफरेंट डिफरेंट सोशल इनिशिएटिव्स पे, पर अभी जो ये प्रोजेक्ट उजाला रन किया है, <coughs> स्टार्ट किया है, वो सिर्फ जनवरी में ही स्टार्ट किया है, इसी 2023 में। तो प्रोजेक्ट उजाला रन कर रही हूँ और मैं आपको अपने और इनिशिएटिव्स के बारे में बता देती हूँ।
साइकिल को लेकर के जो आपने लाइट लगाना शुरू किया, इसके पीछे कैसे मन में क्या सोच आई, कैसे शुरुआत हो पाई?
जी आ, तो यही मोटिव था कि एक्सीडेंट्स बहुत हो रहे थे। हम रोज़ पेपरों में खबर पढ़ रहे हैं कि साइकिल हादसे में एक इंसान की डेथ हो गई, कार वाले ने टक्कर मार दिया, बाइक वाले ने टक्कर मार दिया। तो इस वजह से मुझे लगा कि साइकिल पर लाइट होनी चाहिए। मैं बहुत टाइम से सोच रही थी कि मैं कुछ मतलब जो देखिए, मैं गरीबों के लिए काम कर रही हूँ, मैं Traffic लाइट्स पे कंबल बांट रही हूँ, मैं बहुत सारी चीज़ें कर रही हूँ। मैं जो Traffic लाइट्स पे लोग जो भीख मांगते हैं तो मैं उनको वेटिंग मशीन देती हूँ कि आप इस पे लोगों का वज़न करिए, फिर पैसे कमाइए, भीख मत मांगिए, एक लाइवलीहुड जनरेट करिए। तो मेरा था कि मुझे कुछ साइकिल वाले लोगों के लिए करना चाहिए बिकॉज़ उनको सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। बीइंग अ साइकिलिस्ट, मुझे साइकिल चलाने का बहुत शौक है, तो मुझे पता है इसकी, इस चीज़ की अहमियत पता है कि अगर साइकिल पे लाइट होगी तो कितने आसानी से सब चीज़ें दिख जाती हैं।
कोई ये कहा गया था कि कोई परिवार का भी आपका था जो साइकिल से डेथ हुई थी।
जी जी आ, मेरे नाना जी थे जो उनकी डेथ हो गई थी 2022 में 25 दिसंबर के दिन, क्रिसमस ईव का माहौल था।
जी।
मेरे नाना जी अमीनाबाद में कपड़े की दुकान पे काम कर रहे थे, वो वहाँ से लौट कर आ रहे थे तो रास्ते में वही ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे तो बहुत ज़्यादा कोहरा था, बहुत ज़्यादा।
बट उसमें उस दिन ये था कि अगर साइकिल पर लाइट होती तो पीछे जो कार सवार से जिससे टक्कर हुई थी वो उनको देख लेते और आज शायद वो हमारे बीच होते।
जी, तो हम कह सकते हैं वहाँ से भी प्रेरणा मिली आपको?
तो प्रेरणा स्रोत वही था। जी।
उसके बाद आपने शुरू करी।
उसके बाद मैंने इस चीज़ पे शुरू किया।
तो कैसे अभियान चला पा रहे हैं, लाइट वगैरह कैसे व्यवस्था की, क्योंकि अब आप कमाते हैं, पता नहीं आप परिवार से कितना सहयोग मिला, किस तरीके से आप व्यवस्था कर पा रहे हैं और समाज में?
जी। मैं बहुत सारे कॉरपोरेट्स के साथ काम कर रही हूँ, उनके पीआर टीम में काम कर रही हूँ, बहुत सारे एनजीओज़ में मैं पार्टनरशिप मैनेजर की पोस्ट पे काम कर रही हूँ। तो इन सब जगह से part time jobs, full time jobs करके जो भी मैं अर्न करती हूँ, अपनी कमाई का मैं 80% अपने सोशल इनिशिएटिव्स में इन्वेस्ट कर देती हूँ।
परिवार, परिवार का कितना सहयोग मिलता है? अक्सर होता है कि बेटियों को घर से ना निकलने दिया जाए, अरे ये सब मत करिए, तो
प, अ, मैं ये कहना चाहूँगी कि मेरे मेरे लिए मेरे प्रेरणा स्रोत मेरे पापा रहे हैं। पापा ने हर वक्त मेरा साथ दिया है। मैंने कभी भी पापा से कहा कि पापा मुझे ये करना है, तो पापा ने हमेशा उसके लिए मुझे प्रोत्साहित किया है कि नहीं बेटा तुम कुछ भी कर सकती हो। और अ, मुझे लगता है कि मेरे हर कदम पे मेरा परिवार मेरे साथ है। आ, इसके लिए बहुत योगदान मेरी मम्मी और भाभी का है, क्योंकि वो लोग मेरे हर इनिशिएटिव को समझना चाहती हैं। वो लोग हर इनिशिएटिव को बोलती हैं कि अच्छा ठीक है, मैं साइकिल पर लाइट लगाती हूँ, पर जो बैक हैंड पे काम करती है मेरी भाभी, वो दोपहर से लेके शाम तक वो बैटरीज लगाती है उन लाइट्स में।
अच्छा,
तो बैक हैंड पे वो काम कर रही है, फ्रंट पे जाके मैं काम कर रही हूँ। मेरा भाई, मैं साइकिल पे लाइट लगाती हूँ तो पहले तो मैं ऐसे ही लगा रही थी बिना किसी फ़ोटो और वीडियो के, पर आ, मेरे दोस्तों ने कहा कि तुम्हें इसका फ़ोटो वीडियो सोशल मीडिया पे डालना चाहिए, लोग जागरूक होंगे। फिर मेरा भैया मेरे साथ हर चौराहे पे, हर रास्ते पे जाता है और मेरी फ़ोटो बनाता है, मेरी वीडियो बनाता है, ताकि लोगों को जागरूक कर सके। अवेयरनेस फैलाना बहुत ज़रूरी। तो मेरे परिवार का साथ बहुत ज़्यादा था, मेरे परिवार ने मेरा हर कदम पे साथ दिया है इस चीज़ में।
तो जो लाइट है उसकी क्या कीमत है और कितनी लाइटें अब तक आप साइकिल में लगा चुके हैं?
जी आ, जो एक लाइट की कीमत है वो चार सौ रुपये है। मुझे होलसेल रेट पे तीन सौ पचास रुपये की एक लाइट मिल जाती है और अभी तक मैं लखनऊ में हज़ार से ज़्यादा साइकिलों पे लाइट लगा चुकी हूँ। हमारा आ, मकसद ये होता है कि मैं जब घर से निकलती हूँ शाम को साढ़े सात बजे, तो ये होता है कि सौ लाइटों पे साइकिल लगा के, हाँ, लाइट लगा कर ही घर लौटना है, चाहे ग्यारह बज जाए चाहे बारह बज जाए, अपना टारगेट पूरा करके ही लौटना है।
मतलब सौ साइकिलों पे? अच्छा,
तो बस वही है कि अपना जब टारगेट कंप्लीट कर लेती हूँ तभी घर लौटती हूँ।
तो ये पर डे का है या एक?
ये पर डे का है।
अच्छा, शाम को।
शाम को, हर शाम को हम लोग निकलते हैं। अब एक्चुअली मैं बहुत सारे इनिशिएटिव्स पे काम कर रही हूँ, तो जैसे आज साइकिल पर लाइट लगाई तो कल रिफ्लेक्टिव स्टिकर्स लगाए, परसों अच्छा हम लोग, मैंने एक नया शुरू किया है रोड सेफ्टी के हित में ही, जो डॉग्स के हम लोग बेल्ट लगाते हैं, रिफ्लेक्टिव बेल्ट्स मैंने लगाना शुरू किए हैं, क्योंकि जो जानवर होते हैं, जो स्ट्रीट डॉग्स हैं, उनके एक्सीडेंट बहुत ज़्यादा हो रहे हैं।
जी
बस वो कहते हैं कि अरे कुत्ते को ही तो टक्कर मार दी, पर मुझे लगता है कि हमें जो हमारे जानवर हैं जो बोल नहीं सकते हैं, उनको कितना दर्द होता है, तो उनकी सेफ्टी के लिए भी मैं काम कर रही हूँ।
जी।
तो इतना हम कह सकते हैं कि बड़ा अमाउंट है, चार सौ रुपये की लाइट है और हज़ार ज़्यादा साइकिल हम लगा चुके हैं, आगे अभियान और चल रहा है, तो कैसे हो पा रहा है?
जी जी, चलता रहेगा। आ, मैं रिक्वेस्ट कर रही हूँ कॉरपोरेट्स को कि वो मुझे अगर अपने C S R funds generate कर सकें या डायरेक्टली प्रोडक्ट दे सकें। साइकिल अगरबत्ती ने मेरा सपोर्ट किया है इस मेरे इनिशिएटिव में, हीरो साइकिल्स मेरा साथ दे रहा है मेरे इनिशिएटिव में। इन लोगों की मदद के थ्रू, ये लोग मुझे जो भी थोड़ा बहुत सपोर्ट कर रहे हैं, इनकी मदद के थ्रू और प्रोजेक्ट आगे जा रहा है।
तो वो उसमें बैटरी लगती है, कौन सी बैटरी लगती है और ये चार्ज होती है सौर ऊर्जा के माध्यम से या कैसे?
जी आ, ये एक मैं
एक समय के लिए उसका खत्म हो जाएगी लाइट वो।
नहीं नहीं मैं आपको लाइट अगर आप कहें तो मैं आपको दिखाती हूँ लाइट। इसमें हम लोगों ने अंदर आपको मैं सेल दिखाती हूँ, एक मिनट, ये देखिए इसमें सेल लगे होते हैं और ये इससे बंद हो जाती है।
ओके,
दो तीन तरीके के लाइट्स हैं हमारे पास।
हाँ,
और ये जो ये बटन है ये देखिए, ये ऐसे जलती है,
ओके, दूर से ही नजर आ जाती है कि वो।
बहुत दूर से नज़र आ जाएगी आपको। ये दिन में, दिन में तो इतना चमक रही है और रात में ये और चमकती है अंधेरे में, इसकी वैल्यू अंधेरे में ही है तो तो वो लाइट है जिसमें पीछे सेल लगते हैं और वो एक लाइट दो महीने तक चलेगी।
जी जी। हम्म,
दो महीने के बाद बीस रुपए के आपको सेल लेने हैं, वापस से उस लाइट में लगा देना है और फिर से आपकी लाइट चल पड़ेगी।
उसमें लगा देना। ओके, तो सेल डाल करके आप उसको चला सकते हैं।
ऐसे। हाँ जी।
ठीक है। और उस इसके अलावा क्या प्रोजेक्ट हैं आपके खास जो पब्लिक के लिए बहुत फ़ायदेमंद हैं?
हाँ जी, तो मेरा एक प्रोजेक्ट है जिसमें आ, मैं अंडर प्रिविलेज्ड बच्चों को पढ़ा रही हूँ। जितने भी गरीब बच्चे हैं, मैंने Traffic Light से बच्चों को रेस्क्यू किया है। आ, जो आ, मा, माता पिता काम पे चले जाते हैं, बच्चे रोड पे घूमा करते हैं, उन सब बच्चों को इकट्ठा किया, उनके माँ बाप से बात की। ये तो जब अठारह साल की थी तब शुरू किया था और अब तो पाँच छः साल हो चुके हैं इस प्रोजेक्ट को। और एक पार्क में हम लोग रोज़ शाम को चार बजे से लेकर छः बजे तक बच्चों को पढ़ा रहे हैं और ये कर रहे हैं।
कभी किसी ने कहा साइकिल पे आप लाइट लगाने के, कभी किसी ने रोका, कभी नहीं पूछा कि भाई क्यों लगा रहे हैं?
जी अ, पहले तो अ, सबसे बड़ा चैलेंज ये आता है कि जब साइकिल वालों को रोको ना तो उनको लगता है मैं किसी चीज़ का प्रचार करने आई हूँ। <laughs> तो वो मुझसे बोलते हैं पैसे तो नहीं लोगी? तो हम लोग बोलते हैं नहीं नहीं समाज सेवा है, फ्री में लगा रहे। तो वो खुशी से लगवा लेते हैं। और जो बेचारे दिन भर थक के काम करके आ रहे होते हैं और उनको कोई चीज़ मुफ्त में मिल जाती है और इतनी अच्छी जिसकी वैल्यू बहुत है, तो मैं उनको इंसिडेंट बताती हूँ कि मैं ये क्यों कर रही हूँ। तो वो मेरे जब सर पे हाथ रख के आशीर्वाद देते हैं तो वो एक मोटिवेशन सोर्स है मेरे लिए कि मुझे बहुत प्रेरणा मिलती है कि उनकी मुस्कुराहट और उनके आशीर्वाद से।
हम कह सकते हैं ये जो प्रयास है जारी रहेगा।
बिल्कुल, ये निरंतर जारी रहेगा और मैं मैं चाहती हूँ कि मैं सिर्फ लखनऊ ही नहीं, आज जैसे मैं बनारस जा रही हूँ, वहाँ पर भी हम इसी कार्यक्रम को आगे बढ़ाएंगे और, और सिटीज़ तक पहुँचेंगे और बस यही है कि हम लोग इंडिया में हर साइकिल पे लाइट लगा सकें।
तो ये खुशी पांडे हैं लखनऊ की, जो लगातार जो साइकिल है, डाला है, ट्रैक्टर ट्रॉली है, इन सब को एक्सीडेंट से बचाया जाए, जो हादसे हो रहे हैं उनसे बचाया जाए, इसका लगातार प्रयास चल रहा है। और कई सारे काम हैं जो समाज सेवा में आते हैं, उन पर लगातार काम कर रही हैं और निरंतर ये आगे जारी रहेगा।
Prabhat Khabar डॉट कॉम, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।